राम तेरी गंगा में हो गई पापी उपेपाइद एक शांदर शक्सित की मली का पहले फिल्म से सफलता का स्वाथ चकने वाली हेरोईन एक जटके में लोगों को अपना दिवाना बनाने वाली एक्ट्रेस और फिर अंडर डाउन के साथ अपने रिलेशन के चलते अपना करियर तबाह करने वाली एक्ट्रेस मंदागिनी के बारे में हम आज बात करेंगे 30 जुलाए 1963 को मंदागिनी का जनम पच्छिमी उत्तर प्रदेश के नामी शहर मेरेड में हुआ था माता पिता ने मंदागिनी का नाम यासमिन रखा था उनके पिता का नाम जोसेफ था और वो एक ब्रिटिशर थे इस तरह उनका पूरा नाम यासमिन जोसेफ था इनकी मा का नाम मुन्नी था और एक कश्मिरी मुस्लिम थी जोसेफ के साथ उनकी दूसरी शादी हुई थी पहली शादी से उन्हें एक बेटी थी जिसका नाम परविन खान था यास्मिन के दो भाई और एक बहन थी यास्मिन के बड़े भाई का नाम भानू और छोटे भाई का नाम रुस्तम है यास्मिन के बहन का नाम छोटी है वो डाउन सिंड्रम से पिडिच थी और सन 2013 में उनकी मौत हो गई यासमिन बहुत खुबसुरत थी तो हर कोई उन्हें देखकर यही कहता था कि यह लड़की एक दिन जरूर कोई हिरोईन बनेगी लोगों से मिलने वाली इस तारिफ से कम उमर में ही यासमिन को फिल्म इंडर्श्टी के तरफ एडरेक करना शुरू कर दिया था वह कम उमर से ही फिल्मों में हिरोईन मनने का खौप देखने लगी थी अस्तिक के दशक की शुरूत से यासमीन ने फिल्मों में काम हसिल करने के लिए मेनट करना शुरू कर दिया था सेंजी ज Aunque की डेवी फिल्म बेताब और फिर 1973 में आई फिल्म लावा के लिए उन्होंने पाँडिशन भी जिया था लेकिन उनकी किस्मत ने उनका साथ नहीं दिया और ये फिल्म में इन्हें ना मिल सकी यास्मिन की किस्मत ने उस वत एक करवट ली थी जब कुमार गवरों के साथ इन्हें एक अगोशित फिल्म के लिए चुना गया था मगर उनी दिनों कुमार गवरो अपनी पहली फिल्म लौश्टरी के सक्सेस से स्टार बने थे उनोंने स्टार वाला नकरा दिखाया और यह कह दिया कि अपनी पहली हिरोईन विजदापंडिक की अलावा और किसी नई एक्टरस के साथ वो फिल्म नहीं करेंगे कुमार गवरो के इस फैसलिय का नतिजा यह हुआ कि यास्मिन के हाथ से यह फिल्मे निकल गई यास्मिन को नेराशा तो काफी हो गई लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी फिर यास्मिन ने कुछ ऐसी फिल्में भी साइन की जो कभी बनी नहीं पाई मगर 1985 में यास्मिन को एक ऐसी फिल्म मिल गई जिसने उनको फिल्म स्टार्स और फिल्म इंडिस्ट्री से जुड़े होई लोगों के बीच उटने बैटने का मौका दिला दिया एक फिल्मी पार्टी में ही शोमैन राजकपुर की नजर यास्मिन पर पड़ी थी डिम्पल कपड़िया को लगबग फाइनल करी जिया था मगर जब राजकपुर ने यास्मिन को देखा तो डिम्पल को अपनी फिल्म में लेने का इरादा उन्हों ड्रॉप कर दिया राजकपुर ने यास्मिन को राम तेरी गंगा मेली में काम करने का ओफर दे दिया जिसे यास्मिन ने बिना देर की ये स्विकार भी कर लिया ये राजकपुर ही थे जिन्होंने मेरट की यास्मिन जोसफ को उनका फिल्मी नाम मंदा किनी दे दिया वो नान जो अब उनकी पैचान बनने वाला था रामतिरी गंगामेली में कुछ ऐसे सिन थे जो बहर बोल्ड थे लेकिन मंदाकिनी ने बिना किसी जिजक के वो सिन पूरे परफेक्शन के साथ शूट कर दिये थे वो सबी सिन इतने लोग प्रिय हो गए कि फिल्म पूरी दरह से मंदाकिनी की फिल्म बन गई रामतिरी गंगामेली बहुत हिट फिल्म साबित हो गई लेकिन राजियो कपूर को इस फिल्म की सफलता से कोई फायदा नहीं हुआ मन्दागिनी को मिली लोग प्रियता से राजिव कपूर को बहुत बुरा लगा उन्हें लगा कि उनके पिता राज कपूर ने फिल्म में उनसे ज़्यादा हिरोईन पर ध्यान दे दिया राजिव को हुई इस गलत फहिमी का नतीजा ये हुआ कि वो अपने पिता राज कपूर से नाराज रहने लगे दूसरी तरफ राम तेरे गंगा मेली की सफलता के बाद मन्दागिनी कामयवी के शिकर पर पहुँच गई बैक टू बैक उन्होंने कई सारी फिल्में साइन की हाला कि राम तेरे गंगा जैसी कामयवी मन्दागिनी को फिर कभी नहीं मिल पाई पहली फिल्म के बाद इका दुका फिल्में ही ऐसी रही जिन में मन्दागिनी के काम की तारिफ हुई लेकिन बाकी दूसरी फिल्मों में इनके करदार बहुत ज़्यादा दंदार नहीं रहे मंदाकिनी ने रंजीत विर्क की फिल्म मजलुम सबसे पहले साइन की थी लेकिन रामतिरी गंगा मेली में बिजी होने के कारण वो इस फिल्म पर बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाई नतीजा ये हुआ कि ये फिल्म रामतिरी गंगा मेली से एक साल बाद यानि 1986 में रिलीज हुई इसी वज़े से रंजीत विर्क मंदागिनी से काफी नाराज भी रहने लगे थे अपने फिल्मी करियर में मंदागिनी ने लगबग पचास फिल्मों में काम किया मंदागिनी का करियर जब अपने शिर्ष पर था तभी उन्होंने डॉक्टर कगिर टी रिन्पोचे ठाकूर इनके साथ शादी कर ली तिब्बती मुल्क के डॉक्टर ठाकूर मंदागिनी से मिलने से पहले एक बहुत बिख्शू हुआ करते थे डॉक्टर ठाकूर दलाय लामा के भी फॉलवर है सत्तर के दशक में मर्फी के मशूर आड़ोडाईज में नदर आओ क्यूट बच्चा दरसल मंदागिनी के पती डॉक्टर कगिर टी रिन्पोचे ठाकूर ही थे शादी के कुछ सल बाद ही मंदागिनी उस वक्त वियादों में नदर आ गई जब अंडर वल डॉन दाओद इबराम के साथ उनकी कुछ तस्विरे सामने आई उन तस्विरों में ये दाओद संग दुबई में महज देख रही थी ये तस्वीरे सामने आने के बाद मंदागिनी के बारे में अफवा उनने लगी कि उन्होंने दाउद से शादी कर ली है और दाउद के बच्चे की मा बन चुकी है हाला कि मंदागिनी ने इन खबरों को कोई बकवास बताया था उन्होंने कहा था कि वो दाउद को जानती जłरूर है लेकिन उसके गेर कानुनी दंदों के बारे में उनने कोई जानकरी नहीं है और नहीं दाउद सक उनका कोई आफेर भी रहा है शाधी और बच्चों का तो कोई सावाली पैदा नहीं होता वक्त के साथ दाउद वाली कॉंट्रोवर्सी से मंदागिनी बाहर आ गई लेकिन इसका बहुत बुरा आसर उनके करियर पर पड़ा मंदागिनी को अच्छी फिल्म में मिलनी बंद हो गई और दिरे दिरे मंदागिनी फिल्म इंडशे से दूर होती चली गई मंदागिनी की आखरी फिल्म जोरदार थी जो 1996 में आई थी एक दोर में जवा दिलों की धड़कन रहने वाली मंदागिनी अब बुद्धिश तोर तरीकों से अपनी जिन्दगी गुजार रही है मुंबई में मंदागिनी तिब्वतन योगा सेंटर चलाती है मंदागिनी को उनके जिवन की हर वो खुशी मिले जिसकी वो खौईश रखती है तो दोस्तों मंदागिनी के बारे में जानकरी आपको कैसी लगी हमें कमेंट दोरा ज़रू बताए हमारे चैनल को सब्स्रेब करना ना भूले धन्यवाद